आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। आज हम मार्केट जैसा चिली पोटैटो घर में ही बनाना सीखेंगे, जो कि बच्चों का फेवरेट है और जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो आज हम देखेंगे कि घर पर इसको कैसे बनाएँ। उसके लिए मैंने यहाँ पर तीन बड़े साइज़ के आलू लिए हैं। आलू आप नया पुराना कोई भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर नया आलू लिया है क्योंकि अब सर्दियों और सर्दियों में नया आलू ही मार्केट में आया हुआ है तो मैंने यहाँ पे नया आलू लिया है। और आलू कट करते टाइम आपको बहुत ध्यान रखना है। आलू हमें पतला और छोटा कट नहीं करना है। हमें आलू को बड़े पीसेज में और लंबे पीसेज ही कट करने हैं और मोटा पीस करना है ताकि कि जब हम इसमें एक या दो बॉईल दिलवाएँ तो ये मैसी ना होए। तो इसके लिए हम इसको थोड़ा सा मोटा ही कट करेंगे, पतला कट नहीं करेंगे। देखो, इस हमारा आलू कट कर इस तरह से होना चाहिए। इससे क्या होता है कि हमारे जो आलू हैं, जैसे हम इसमें बॉईल दिलवाएँगे तो ये मैसी नहीं होंगे। और बॉईल हमें ज़्यादा नहीं दिलवाना है, बॉईल हमें सिर्फ दो, एक या दो ही बॉईल दिलवाना, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमारे आलू पहले से ही हमने थोड़े से कट किए हुए हैं तो हमें सिर्फ हल्का सा बॉईल दिलवाना है। और हमारे आलू में बॉईल आ चुका है, अब हम इसे पानी में से निकाल लेंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम हम इसमें कॉर्नफ्लावर आटा मिलाएँगे। कॉर्नफ्लोर मिलाओ या चावल का आटा मिलाओ, वो आप जो भी मिलाना चाहते हो, जो भी आपके घर पर हो वो मिलाइए। यहाँ पर मैंने कॉर्नफ्लोर आटा लिया है। और ये ध्यान रखना है, इसको कभी भी मिलाते टाइम हाथ से मिक्स नहीं करना है। हाथ से मिक्स करोगे तो हमारे जो आलू है वो थोड़े से ब्रेक हो जाएँगे, इसलिए हमें आलू को हाथ से मिक्स नहीं करना है। ऐसे हमें थोड़ा सा उछाल उछाल कर ही इसको मिक्स करना है। यहाँ पे हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। मैंने यहाँ पे सरसों का ऑयल लिया है और ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। ऑयल में आलू डालते टाइम ये आपको ध्यान रखना है कि आलू आपके कई बार होता है कि हमारे आलू में थोड़ा बहुत पानी रह जाता है, तो उससे क्या होता है कि छींटे ऊपर आती हैं, तो हमें उसका ध्यान रखना है कि छींटे ऊपर ना आए। इसके लिए आप धीरे धीरे आलूओं को डालें और गैस की जो फ्लेम होती है उसको थोड़ा हाई फ्लेम पर ही रखें, तभी हमारे आलू थोड़े से क्रिस्पी बनेंगे। देखो इस तरह से इनको बीच बीच में चलाते रहना है ताकि क्रिस्पीपन ज़्यादा आए इसमें। हमारे आलू बन के तैयार हैं। देखो कितने क्रिस्पी लग रहे हैं ना।
तो हमारे आलू फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको साइड में रख देंगे। और अब हम देखो कितना क्रिस्पीपन है। अब हम अपनी वेजिटेबल कट करेंगे जो हमें चिली पोटैटो में डालने के लिए चाहिए। यहाँ पे मैंने दो बड़ी शिमला मिर्च ली है, दो मैंने प्याज लिए हैं और दो ये मैंने हरी प्याज ली है। ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो डाल सकते हो और अदरवाइज़ आपकी चॉइस है। यहाँ पे शिमला मिर्च मैं कट कर रही हूँ। शिमला मिर्च आप, शिमला मिर्च आप किसी भी साइज़ में कट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने लंबे पीसेस ही कट किए हैं क्योंकि ज़्यादातर चिली पोटैटोज़ वगैरह में लंबे साइज़ के ही Capsicum वगैरह डलती है। तो आपकी जो पसंद आपको साइज़ है आप उस साइज़ के कट कर सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे अब मैंने, मैं शिमला मिर्च कट हो गई है। आप यहाँ पे अब मैं हरी प्याज कट कर रही हूँ। हरी प्याज कट करते टाइम भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि कई बार क्या होता है इसके ऊपर पतली सी लेयर होती है तो हमारा हैंड स्लिप होता रहता है। तो इसलिए इसका ध्यान रखना है कि चाकू आपके हाथ में ना लगे। और यहाँ पे मैंने प्याज को लंबे साइज़ में कट कर लिया है क्योंकि हमारे जो प्याज होती है वो भी थोड़े लंबे साइज़ में ही अच्छी लगती है। अब हम एक पैन में ऑयल डालेंगे और हमारा तेल गर्म होने के बाद अब हम इसमें अपनी जो हरी प्याज है पहले वो डालेंगे। हरी प्याज को हल्का फ्राई करेंगे। हल्का फ्राई करना है हमें, धीरे धीरे फ्राई करते रहना है। अब उसके बाद हम अपनी प्याज डालेंगे जो हमने कट की हुई है, इसको भी हम हल्का फ्राई करेंगे। और गैस की फ्लेम हमें ज़्यादा हाई पे नहीं रखनी है, हल्की लो फ्लेम पे रखनी, मीडियम पे रखनी है, जिससे कि हमारे थोड़े से ये प्याज ब्राउन कलर के हो जाएं, इनका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए। हमें बिल्कुल अच्छे से ये नहीं कि इनको पकाना है, हल्का ब्राउन ही करना है हमें प्याज को। धीरे धीरे चलाते रहना है। अब हम इसमें अपनी शिमला मिर्च डालेंगे। शिमला मिर्च को भी धीरे धीरे चलाते रहिए। ज़्यादा हमें फ्लेम को ज़्यादा हाई पे नहीं करना है, लो पे ही रखना है, क्योंकि और जो हमारी वेजिटेबल्स हैं उनको भी हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्की सी मीडियम उसमें ही हमें फ्राई करना है इनको। अब मैं इसमें मैंने ये Schezwan chutney डाली। Schezwan chutney ये मैंने घर में ही बनाई हुई है, इसकी वीडियो मैं बाद में डालूँगी। ये थोड़ा सा मैंने यहाँ पे केचप डाला है। यहाँ पे मैंने केचप डाला है। केचप भी ऑप्शनल है, आपको अगर लगता है तो आप डालिए, अदरवाइज़ रहने दीजिए। लेकिन बच्चों को अगर थोड़ा केचप डाल देते हैं तो बच्चों को इसका है ना टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इसलिए आप ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो डाल सकते हो। यहाँ पे मैं Soy sauce डाल रही हूँ। ये वन टेबल स्पून है। आप आप अपने चिली पोटैटो के हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने अपने जो मैंने चिली पोटैटो लिए हैं उस हिसाब से मैंने यहाँ पे एक ढक्कन ही Soy sauce डाला है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। अब हम इसमें अपने आलू फ्राई किए हुए डालेंगे और अच्छे से धीरे धीरे मिक्स करेंगे। हमें ज़्यादा स्पीड में मिक्स नहीं करना है कि ये मैसीपन इसमें ज़्यादा आ जाए। इसके लिए हम धीरे धीरे इसको मिक्स करेंगे। देखो हमारे ये अच्छे से मिक्स हो गया है और हमारे चिली पोटैटो बनके तैयार हैं। देखो हमारे चिली पोटैटो कितने अच्छे लग रहे हैं, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है।